नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। राम भक्तों का सदियों का इंतजार खत्म हुआ, Ram Lalla अयोध्या में विराजमान हो गए हैं। देश और दुनिया भर में रह रहे करोड़ों राम भक्त और हिंदुओं ने दीप जलाकर इसका जश्न मनाया है। वहीं न सिर्फ हिंदुस्तान बल्कि दुनिया भर की मीडिया की नजरें भी इस कार्यक्रम पर टिकी रही। अमेरिका के प्रमुख न्यूज़पेपर न्यूयॉर्क टाइम्स से लेकर एनबीसी News और कतर के अलजज़ीरा, इसके अलावा ब्रिटेन के दैनिक समाचार पत्र गार्जियन से लेकर BBC और दुनिया भर की मीडिया ने इस कार्यक्रम को कैसे कवर किया है और क्या कुछ Ram Lalla की प्राण प्रतिष्ठा के बारे में और राम मंदिर के बारे में लिखा है, मैं इस वीडियो में आपको सिलसिलेवार ढंग से तमाम दुनिया भर के जो बड़े न्यूज़पेपर हैं, जो बड़े मीडिया चैनल्स हैं, उसमें क्या कुछ राम मंदिर को लेकर छपा है ये बताऊंगी और किसने किस एजेंडे के तहत अपनी खबर छापी है जाहिर तौर पर यह भी हम जानेंगे, क्योंकि विदेशी मीडिया में से कई मीडिया संस्थान ऐसे हैं जिन्होंने एक बार फिर भारत के खिलाफ और कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ जो उनकी कहीं ना कहीं जहर उगलने की एक रणनीति रही है, उसी कड़ी में अब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा पर भी कई विदेशी मीडिया संस्थानों ने जहर उगला है, जिसमें ब्रिटेन का BBC शामिल है। इसके अलावा कतर का अलजज़ीरा और साथ ही ब्रिटेन के गार्जियन ने भी ये कहा है कि मस्जिद को तोड़कर राम मंदिर का निर्माण किया गया है और मस्जिद को तोड़कर राम मंदिर का उद्घाटन प्रधानमंत्री Narendra Modi ने किया है। इस तरह के शीर्षक के साथ ये खबरें विदेशी मीडिया की कुछ चैनल्स में, कुछ न्यूज़पेपर में छापी गई हैं। लेकिन इसके अलावा बात की जाए तो अमेरिका की, अमेरिका का जो प्रमुख न्यूज़पेपर है न्यूयॉर्क टाइम्स, उन्होंने भी प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम पर एक विस्तृत खबर छापी है और इसका शीर्षक उन्होंने दिया है, यानी जो हेडलाइन है वो उन्होंने दी है कि Modi ने एक विशाल मंदिर का उद्घाटन किया, भारत में हिंदू फर्स्ट की जीत हुई है, ये न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा है। इसके अलावा फ्रांस ने भी प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ की है और इसके अलावा बात की जाए BBC की तो जाहिर तौर पर BBC जो लगातार सवालों के घेरे में रहा है, जिस तरीके से Modi सरकार के खिलाफ जहर उगलने का काम लगातार BBC करता रहा है, एक बार फिर BBC ने अपनी बौखलाहट दिखाई है और ये लिखा है कि जहां मस्जिद ढहाई वहीं मंदिर का उद्घाटन। BBC जाहिर तौर पर अभी भी औपनिवेशिक काल में बसता है। भारत की उन्नति से BBC कहीं ना कहीं हमेशा बौखलाया रहता है और हिंदुओं के प्रति उसकी घृणा जिस तरीके से देखने को मिलती है ये कुछ नया नहीं है। जिस तरीके से BBC ने राम मंदिर उद्घाटन को लेकर ये पूरा आर्टिकल छापा है।
इसके अलावा बात की जाए अलजज़ीरा की, तो अलजज़ीरा ने भी इस खबर को तो प्रमुखता से लिया, लेकिन इस खबर का जो शीर्षक अलजज़ीरा ने दिया उसमें लिखा कि भारत के Modi ने अयोध्या में मस्जिद विध्वंस स्थल पर राम मंदिर का उद्घाटन किया। और खबर में यह भी अलजज़ीरा ने लिखा कि भारत के प्रधानमंत्री ने उत्तरी शहर अयोध्या में एक ऐतिहासिक मुगल काल की मस्जिद के खंडरों पर बने हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया है। भगवान राम को समर्पित मंदिर में Pran Pratishtha Modi की बहुसंख्यक हिंदू राष्ट्रवादी राजनीति की जीत का प्रतीक है। इस साल होने वाले आम चुनाव से पहले चुनाव अभियान की अनौपचारिक शुरुआत है। ये तमाम बातें अलजज़ीरा ने लिखी। इसके साथ ये भी लिख दिया कि 2014 के बाद वहां पर जो अल्पसंख्यक मुस्लिम हैं उन पर हमले हो रहे हैं, इस तरीके की बातें अलजज़ीरा की ओर से लिखी गई। तो world media में ये खबर छपी, लेकिन इस खबर के जरिए, राम मंदिर की Pran Pratishtha के जरिए जिस तरीके से अलजज़ीरा कहीं ना कहीं भारत में एक तरीके से सांप्रदायिक माहौल खराब करने की कोशिश इस खबर की आड़ में कर रहा है, वो साफ तौर पर इस आर्टिकल में देखने को मिली। इसके अलावा बात करें ब्रिटेन के दैनिक समाचार पत्र गार्जियन की, तो इस खबर को उन्होंने भी कुछ इसी तरह से छाप दिया और शीर्षक में लिखा, Modi ने मस्जिद स्थल पर हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया। खबर में यह बताया गया कि भारतीय शहर अयोध्या में कट्टरपंथी हिंदुओं की भीड़ द्वारा एक मस्जिद को ध्वस्त करने के तीन दशक बाद पीएम Modi ने उसी जगह पर हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया। ये लाइन है गार्जियन में लिखी हुई। तो जाहिर तौर पर किस तरीके की बौखलाहट है। हालांकि ये पहली दफा नहीं है, इससे पहले भी कई बार इस तरह की तिलमिलाहट भारत के प्रति और खास तौर पर भारत का जो नेतृत्व कर रहे हैं देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi के प्रति, गार्जियन हो या फिर BBC हो या फिर इसके अलावा अलजज़ीरा हो, इस तरीके के मीडिया संस्थान प्रमुखता से इस तरह की खबरें छापते रहे हैं और एक बार फिर से उनकी बौखलाहट देखने को मिली है। लेकिन वहीं पर यूएई, जिसके साथ भारत के रिश्ते बढ़ते वक्त के साथ मजबूत होते दिखाई दिए हैं, संयुक्त अरब अमीरात ने इस खबर को प्रमुखता से छापा और जमकर तारीफ भी की है। जी हां, यूएई के अखबार गल्फ News ने अपनी एक रिपोर्ट को ये हेडलाइन में उन्होंने लिखा, शीर्षक लिखा कि Narendra Modi का अयोध्या के हिंदू मंदिर का उद्घाटन करना भारत के लिए मील का पत्थर साबित होगा। अखबार ने एजेंसियों के हवाले से लिखा कि प्रधानमंत्री Narendra Modi अपनी पार्टी के दशकों पुराने वादे को निभाने के लिए तैयार हैं। केंद्र सरकार ने आधे दिन की छुट्टी का ऐलान किया है, क्योंकि उत्सव का माहौल वहां पर है, स्टॉक मार्केट बंद है, आ, कई राज्यों में आधे दिन या पूरे दिन की छुट्टी रखी गई है। ये तमाम बातें उन्होंने लिखी और आगे ये भी लिख दिया कि Modi का हिंदू राष्ट्रवाद वोटर्स के बीच उनकी लोकप्रियता का सबसे अहम तत्व है।
तो इस तरीके से खुलकर उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ की है। भारत के विकास में मील का पत्थर साबित होगा, ये भी उन्होंने लिख दिया। और जाहिर तौर पर यूएई जो कि एक मुस्लिम देश है और वहां पर जैसा कि सब जानते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi एक भव्य मंदिर का वहां पर उद्घाटन भी करने जा रहे हैं, हिंदू मंदिर का वहां पर उद्घाटन करेंगे प्रधानमंत्री Narendra Modi. तो इस तरीके से यूएई जैसा देश खुलकर राम मंदिर की तारीफ कर रहा है, लेकिन वहां पर जिस तरीके से बात ब्रिटेन के मीडिया संस्थान की की जाए, चाहे कतर के की जाए, इसके अलावा BBC ने जिस तरीके से ये शीर्षक छापा है, जाहिर तौर पर एक बार फिर से बौखलाहट दिखी है। चूंकि आपको मैं ये बता दूं कि जिस तरीके से लंबा संघर्ष राम मंदिर के लिए रहा है, जिस तरीके से राम मंदिर को तोड़कर मुगल शासकों ने मस्जिद बनाई थी और उस विवादित ढांचे को सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद वहां पर राम मंदिर का निर्माण किया गया, लेकिन अलजज़ीरा से लेकर और साथ ही BBC या फिर बात करें अगर ब्रिटेन के न्यूज़पेपर गार्डियन की, तो उसने कहीं भी इस बात का जिक्र नहीं किया और ये लिखा कि मस्जिद को तोड़कर राम मंदिर का उद्घाटन Modi ने कर दिया। इस तरीके की खबरें उन्होंने छापी। लेकिन वहीं फ्रांस की बात की जाए तो फ्रांस 24 ने भी इस खबर को प्रमुखता से प्रकाशित किया है और अखबार ने अपने शीर्षक में लिखा कि Modi ने हिंदू राष्ट्रवाद की जीत के तौर पर देखे जाने वाले मंदिर का उद्घाटन किया है। हालांकि उन्होंने भी अपनी इस खबर को कुछ इसी तरह से लिखा है और उसमें भी यही जिक्र किया है कि मस्जिद को तोड़कर मंदिर बनाया गया। तो इस तरीके से ये खबर जो है तमाम अखबारों में छपी है, लेकिन जाहिर तौर पर ये जैसा कि कहा जा रहा है कि भारत के लिए ये राम मंदिर जो है वो मील का पत्थर साबित होगा और इसकी बौखलाहट देखने को मिली है। और लगातार हम देख रहे हैं कि किस तरीके से विदेशों से जो टूल किट रही है वो भारत के खिलाफ उसका भरपूर इस्तेमाल किया गया है। हमने ये भी खबर देखी कि किस तरीके से जब राम मंदिर का उद्घाटन हो रहा था उससे पहले पाकिस्तान से बाकायदा एक टूल किट जो है वो तैयार की गई भारत के खिलाफ जहर उगलने के लिए, भारत में सांप्रदायिक माहौल बिगाड़ने के लिए। तो इस तरीके से तमाम जो न्यूज़पेपर हैं उन्होंने इस खबर को प्रमुखता से छापा है और तमाम दुनिया की नज़रें इस पर थी। रूस के अखबार रशिया टुडे ने भी अपनी रिपोर्ट में ये लिखा कि अयोध्या में राम मंदिर के बनने से शहर की कायाकल्प हो जाएगा। ये भी साफ तौर पर लिखा गया है कि कायापलट जो है वो कहीं ना कहीं अयोध्या नगरी का होगा। तो इस तरीके से रूस ने इस खबर को छापा। तो नेपाल के प्रमुख जो अखबार है the Kathmandu post, उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट में लिखा कि मंदिर के उद्घाटन में भगवान राम से भी अधिक जो व्यक्ति लाइमलाइट बटोर रहा था वो भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi हैं, जो भारत के धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य के प्रधानमंत्री हैं। तो इस तरीके से उन्होंने भी इस खबर को छापा। तो कुल मिलाकर जो हमने मीडिया कवरेज की बात की, वो भी विदेशी मीडिया कवरेज की, तो कहीं ना कहीं कुछ चैनल ऐसे रहे, कुछ पत्रकार ऐसे रहे, कुछ ऐसे अखबार रहे जिन्होंने अपने ही एजेंडे पर चलते हुए भारत के खिलाफ जो जहर उगलने के लिए जाने जाते हैं और ये वो लगातार प्रमुखता से खबर छापते रहे हैं कि अल्पसंख्यकों के साथ अन्याय हो रहा है और उसी कड़ी में उन्होंने ये खबर भी छापी। लेकिन वहीं पर कुछ जो विदेशी मीडिया संस्थान थे, जो अखबार थे, उन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि अयोध्या का ना सिर्फ कायाकल्प हो रहा है, कायापलट हो रहा है, बल्कि भारत के लिए राम मंदिर मील का पत्थर साबित होगा। और जाहिर तौर पर श्री राम जन्मभूमि पर राम मंदिर का निर्माण किया गया है। वो 500 साल का लंबा संघर्ष जहां पर कई कार सेवकों ने, कई लोगों ने अपना बलिदान दिया, संतों ने तपस्या की, उसके बाद ये दिन आया है और भारत के लिए ये दिन अपने आप में बहुत खास था। 22 जनवरी की वो तारीख जिसमें प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी ये कहा कि सदियों सदियों तक कोई नहीं भूल पाएगा कि 22 जनवरी को Ram Lalla भव्य मंदिर में विराजे थे और ये भारत के लिए, हिंदुस्तान के लिए बहुत बड़ा दिन, जब दीपोत्सव एक तरीके से मनाया गया, जब दिवाली से भी ज्यादा जो कह सकते हैं कि रोशनी से नहाया पूरा हिंदुस्तान नजर आ रहा था। तो ऐसे में कहीं ना कहीं कई विदेशी मीडिया संस्थानों ने अपने ही एजेंडे पर, अपनी ही रणनीति पर कहीं ना कहीं काम करते हुए इस तरीके से इस खबर को छापा है। लेकिन कई ने खुलकर, दिल खोलकर तारीफ देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi और साथ ही राम मंदिर की की है कि किस तरीके से ये कहीं ना कहीं कायाकल्प जो है वो न सिर्फ अयोध्या बल्कि भारत का होगा राम मंदिर के उद्घाटन के साथ ही। फिलहाल आपकी इस पूरी खबर को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।